नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे alighnment test on lathe में, जिसमें आपके पास हम लोग आज का जो टॉपिक रहेगा वो है check parallelism of main spindle to saddle movement. जो आपके पास हमें क्या करना है, parallelism चेक करना है मेन आपके पास स्पिंडल का और आपके पास saddle की किस तरह से वो मूवमेंट है। तो हम लोग यहाँ पे जो एक स्पेसिमेन कह लीजिए या आप लोगों ने वो टेस्ट के लिए एक मेंड्रिल ले लिया है। मेंड्रिल बेसिकली यही चीज चेक करने का काम आता है। तो ये आपका हो गया लाइव सेंटर। लाइव सेंटर से मतलब यहाँ पे चक है और चक के अंदर आपके पास वहां पे हम लोगों ने जो आपका जाज है उसके अंदर आपके पास ये मेंड्रिल हमने फिट कर लिया है और आप हमें वो parallelism चेक करना है। इस saddle का जो है आपके पास यहाँ पे आपका main spindle के साथ में आपका parallelism कि क्या ये प्रॉपरली आपके एक दूसरे के पैरेलल है या नहीं है। तो वो parallelism चेक करने के लिए हम लोगों ने एक सिंपल सा फिगर बनाया हुआ है जिसके आपके कौन कौन से कंपोनेंट्स यूज होते हैं। इसमें लिखा भी हुआ है कि the basic components use to check parallelism of main spindle to saddle movement. जो main spindle का और आपके पास saddle की मूवमेंट जो है उसका आपके पास क्या क्या कंपोनेंट होते हैं। एक तो हम लोग डायल गेज यूज करते हैं, ये डायल गेज हो गया आपके पास, और एक टेस्ट मेंड्रिल, ये हमने टेस्ट मेंड्रिल ले लिया, और डायल गेज का स्टैंड, ये डायल गेज का आपके पास वहां पे स्टैंड हो गया जो कि आपके पास यहाँ पे इस पे रखा रहता है। तो ये कहता है कि किस तरह से आपके पास वो saddle की मूवमेंट रहेगी, वो parallelism हम लोगों को उसको चेक करना है। ये कहता है the dial gauge spindle is made to touch the mandrel. सबसे पहले आपके पास ये जो टेस्ट मेंड्रिल लिया है उसके ऊपर डायल गेज आपका टच रहता है। टच करने के बाद and at the same time the saddle moves to and fro, और जो saddle आपके पास वो क्या करेगा, टू और फ्रो मोशन में मूवमेंट करेगा। तो इस तरह से हम लोग saddle की मूवमेंट से, और यहाँ पे आपके पास ये जो डायल गेज है, तो क्योंकि डायल गेज का मैंने पहले वीडियो बनाया हुआ है, उस डायल गेज का आपके पास क्या कहता है कि डायल गेज में आपके पास दोनों जो डायल्स हैं, एक स्मॉल डायल और एक बिगर डायल। तो स्मॉल डायल के अंदर तो आपके होते हैं वो एक कंप्लीट जब उसकी रोटेशन हो जाएगी तो वो आपके पास टेन एम एम कवर करेगा, और जो बिगर डायल है उसमें जब एक बार उसकी रोटेशन हो जाएगी तो वो एक एम एम आपका कवर करेगा। तो इस तरह से आपके पास वो डायल गेज का मैंने बताया था फंक्शन किस तरह से। तो डायल गेज का जो आपका स्पिंडल रहेगा, स्पिंडल से मतलब एंड जो प्लंजर आपका, उस प्लंजर को हम लोग क्या करेंगे, टच करेंगे यहां पे इस पॉइंट पे, और टच करके फिर इसको मूव करवाना है। तो saddle का जो मूवमेंट होगी टू एंड फ्रो, तो ये टू एंड फ्रो आपका मूव करेगा यहां से, और जब टू एंड फ्रो आपका मूव करेगा तो यहां पे अगर वो जीरो मूवमेंट दिखाता है, मतलब आपके पास जो नीडल होगी इसमें वो आपके पास हर बार जीरो पे ही रही, तो इसका मतलब आपके पास ये प्रॉपरली दोनों आपस में पैरेलल है। यदि वो आपके पास कोई वेरिएशन दिखाता है टेस्ट मेंड्रिल पे चेक करते टाइम, तो इसका मतलब वहां पे आपके पास कोई ना कोई प्रॉब्लम है। तो बेसिक आपके पास इसमें क्या है, बिल्कुल ही ये, क्योंकि ये सिंपल सा आपके पास प्रोसीजर है जो कि parallelism चेक करने का है कि कंप्लीटली हम लोग स्टैंड जो है उसकी सहायता से उस डायल गेज को टच करते हुए रख लें, और रखने के बाद यहाँ पे उसको जो लाइव सेंटर है उस पर भी उसको मूव करके देख सकते हैं या फिर उसमें फिट करके देख सकते हैं। फिट करने के बाद इसको केवल मूव करवाना होता है डायल गेज को। तो इस तरह से आपके पास ये parallelism चेक हो जाएगा। तो ये था दोस्तों आपके पास parallelism चेक करने का main spindle के साथ में saddle की मूवमेंट का आपके पास, जो कि lathe machine में हम लोग चेक कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।